बिहार में हो रही राजनेतिक उथल पुथल से आप इनकार नहीं कर सकते हैं लगातार आप देख रहे होंगा कि किस तरह से सत्ता में बैठी एंडिये के बीच में घमासान मचा हुआ है हर दल एक दूसरे पर भरोसा नहीं कर रहे हैं और योजनाएं लगातार बन रही है इन योजनाओं में एक दूसरे को मात देने की बहुत सारी तरीके अपनाया जा रहे हैं और यहां तक की आपने देखा होगा कि किस तरह से ये सारा प्लान किया जा रहा है हर पार्टी अपना स्वक्ति संचे कर रही है और कोई एक दूसरे के साथ सामंजर से नहीं बिठा रही है खास करके अगर दो बड़ी पार्टीयों की बात करें एंडिये की जो बिहार की सत्ता में हैं भारते जनता पाठी और जनता दल उनाइटेड दोनों के ही अगर कहा जाए तो सिर्ष नेत्रितु के बीच में जो कुछ भी हो रहा है वो बिहार केडर के लोगों को या बिहार में जो नेता हैं उन लोगों को स्विकार नहीं हो रहा है कहीं न कहीं ये ऐसा उल्जा हुआ तार है जिसको सुल्जाने में दोनों ही दल पूरी तरह से छत विचत हो रहे हैं कहीं न कहीं इसका डैमेज भी हो रहा है और इसको भरपाई बड़ा मुश्किल होगी वहीं दूसरी तरफ दो छोटी पाटियां जिसे कंदे पर बिहार की सरकार चल रही है वो असन तूष्ठ है उनके असन तूष्ठ होने का जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि कहीं न कहीं ये पूरी तरह से इस बात को ले करके जो चीजे चल रही हैं उस पर काफी संकोच और संयम से अपना काम कर रहे हैं इन सारी बातों को ले करके जिस तरह की बाते सामने आ रही हैं वो इस पर्ष्ट निदेश दे रही हैं कि बिहार में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है एक तरफ जहां बिहार में ये सारी चीजे हो रही हैं वहीं दूस तरफ आपको बता दें कि बिहार में जिस तरह की बातें सामने आ रही हैं उसको ले करके जीतन रामाजी और मुकेश सहनी के बीच में हुई बातचीत आपको सब कुछ कह देगी। और अपने 166 शीटों पे चुनाव लड़ेंगे। इन सारी पातों को ले करके अब और खुल करके बिहार की राजनीत सामने आ गई है। कुमार का प्लान बहुत ही मजबूती के साथ और पुखता तरीके से बनाया गया है। बातों को ले करके आप क्या सोचते हैं यह आप पर निर्वक करता है। लेकिन हमने आपको बता दिया कि इसके पीछे नितिश कुमार के एक बड़ी रण निति है। दोनों मंत्री बाहर निकले। जल संसाधन, सुचिना जन संपर्क मंत्री, संजे कुमार जहा और जदियू यह दिल्ली के जो परभारी भी हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि BJP के साथ гठभणधन की बात को ले करके और आगे उत्तर प्रदेश में गठभणधन को ले करके बहु't सारी बाते होई। पत्रकारों ने उनसे सवाल पुछा तो उन्होंने बहुत ऐसी बाते कहदीर जिन बातों को ले करके अब कहीं न कहीं चर्चाएं तो सुरू हो गई हैं एक तरफ जहां भारतिय जंतापाटी और जदियों के बीच में बिहार में कोई सामज़त से नजर नहीं आ रहा है दोनों मीडिया से रूबरू हुए तो उन्होंने इस पर्ष तरीके से जदियों करयाले में जन सुनवाई के बाद मीडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि जिस तरह से हम तैयारी कर रहे हैं और जिस तरह से हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष आगे बढ़कर के अन्य राज्यों में जहाँ चुनाव होने हैं वहाँ जा रहे हैं उससे सपर्ष है कि हम आगे होने वाले जो चुनाव है पांच राज्यों में उसमें पूरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ेंगे उन्होंने फ़स तरेके से कहा कि इतना ही नहीं हम दिली नगर निगम का चुनाव भी रहे हैं उत्तर प्रदेश के चुनाव में उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा कि हम एंडिये के तहत भी चुनाव लड़ सकते हैं जो सीट सेरिंग का समझोता है उस पर हमारे राश्टिय अध्यक्ष ने बाचित कर ली है आपको बता दें इसके ठीक पहले जदियू के राश् यह कहा जा रहा था कि जदियू और भाजपा बिहार में असहर हैं वहीं जदियू और भाजपा अगर उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने जाती हैं तो इसमें आपको सीधा नज़र आएगा कि भाजपा की मजबूरियां कितनी बड़ी हैं आपको बता दें कि और उन्हें कहा है कि हमने सीट का जो शमतता है उसकी जानकारी दय दिंगा उन्हों रहा कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष को अपनी सीटों की सुची हमने सूप दिय है उप चुना में भाजपा को से बात करने के लिए Auto से पिसिंग अधिकित किये गे हैं वे सीटों पर समझोता को आगे बढ़ाएंगे और बातचीत करेंगे लड़न सिंग ने इस पर्ष तरीके से इंकार किया कि जदी उतर प्रदेश में कितनी सीटों पर दावा रखती है यह फैसला तब होगा जब सीट सेरिंग का समझोता हम क हो जाएगा कि जो प्लानिंग बन रही थी 2024 के लिए उसकी पूरी तैयारी परिष नितिश कुमार हर तरह का समझोता करने के लिए और अपने आपको राजनितिक रूप से पूरी तरह से परिपक्को राजनितिक के रूप में सामने रख रहे हैं उत्तर प्रदेश चुनाव लड़े और भारते जनता पाटी हमें भी हमारे साथ मीं सीट सेरिंग का समझोता करें लेकिर ऐसा संभव नहीं लगता है भारते जनता पाटी को ये बात समझ में आ गई है कि इन दोनों को वहां रखना उचित नहीं होगा जिस तरह से बिहार में सरकार पेंडूलम की तरह रही है उसी तरह से उत्तर प्रदेश भी होगा और उत्तर प्रदेश में नितीश कुमार के वोट बैंग 12-13% होना भारते जनता पाटी के लिए फाइदे मंद होगा यही कारण है कि भारते जनता पाटी ने कहीं ने कहीं नितीश कुमार को साथ रखने का और कम से कम सीटे करके समझ होता करने का जो मंसा बनाया है उसमें नितिश कुमार का फाइदा ये है कि अगर नितिश कुमार वहां कुछ भी सीट जीत जाते हैं तो आने वाले 2024 के चुना में यदि पढ़ान मंतरी के उमिद्वारी के लिए साझा भी पक्ष नितिश कुमार का नाम देता है तो उनके पास उत्तर प्रदेश में भी अपना आधार होगा और वो उनको फाइदा देगा। इसके साथ ही राष्ट्रिय दल का जो टैग है वो भी नितीश कुमार को मिलने की सम्भावनाय बढ़ जाएंगी। इन सारी बातों को लेकर के लगता जिस तरह से नितीश कुमार तयारी कर रहे हैं भारते जनता पार्टी भले ही ये बात समझ रही हो कि नितीश कुमार और भारते जनता पार्टी लेकिन भारते जनता पार्टी का भी जो ठिंक टैंक है वो सारी बातों पर गौर जरूर कर रहा होगा आने वाले समय में बिहार की राजनित से होता हुआ उत्तर परदेश की राजनित हम ने आपको कई बार कहा था कि बिहार से उत्तरपरदेश और न感ुड दिली का राश्ता होता है और दिली तरीके से जब बाचित मीडिया से कलकर रहे थे तो बताया था कि किस तरह से दिल्ली में बिहार और बिहार के लोगों का बार्चस्वा है और बिहार के लोग महां निरनायक भूमिका में रहते हैं इन सारी बातों को ले करके अब जदियू और भाजपा के बीच में यदि सीट सेरिंग का समयोता होता है उत्तर प्रदिस में चुनाव दोनों लड़ते हैं तो ऐसी इस्थिती में जीतन रामाजी और मुकेश सहनी क्या करेंगे ये लगभग मुकेश सहनी ने सपस्ट कर दिया है और इससे ठीक पहले इस बात की सुखबुगाहट भीतर ही भीतर चलते कहीं ब्रामण वोटरों को भारतिय जन्ता पार्टी से नराज करने और उनको दूर करने का ये बड़ा प्लान जो रचा है कहीं न कहीं जीतन रामाजी ने वो अब साफ होता दिख रहा है उत्तर प्रदेश में ब्रामण पहले भी समाजवादी पार्टी के साथ जुल गए ह कि किस तरह से ब्रामण समाज के बड़े नेता भारतिय जन्ता पार्टी से नराज नजर आ रहे हैं वहीं मुकेश सहनी का जो अपना वोट बैंक है मुकेश सहनी का दावा है कि 10% से ज्यादा उनका वोट बैंक है और आंकलों के हिसाब से भी जिस तरह से देखा जा रहा है क कहीं न कहीं भारती जन्ता पार्टी इस बात एंटी इंकंबेंसी जहल रही है और योगी आदित तेनाथ के खिलाब एक बड़ा महौल बनायाने की कोशिश की जा रही है उस कोशिश में कितना कामयाब होते हैं विपक्ष के लोग ये बड़ी बात होगी वहीं आपको बता दे कि नितीश कुमार भारती जन्ता पार्टी के साथ ये दिरह करके भी उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ते हैं तो इसमें फायदा भारती जन्ता पार्टी के कम नितीश कुमार का ज्यादा नजर आ रहा है और इन सारी बातों को ले करके एक बात तो एस पस्त नजर आ रह वो बता रही है कि बिहार में होने वाले जो घटना है उसका असर उत्तर प्रदेश में होगा और यही कारण है कि भारते जनतापाटी मजबूरी में नितीश कुमार को साथ लेने के लिए तैयार हुई है जब कि यह सपस्ट नजर आ रहा है कि इससे ज्यादा फाइदा है भोरे भोर में हम आपसे यहीं विजा लेते हैं कल फिर मुलाकात करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार अगर वीडियो पसंद आई अरुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़वर रवा मुफ्त में मिल जए अगर रवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी